नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं बंसल न्यूज, मैं हूं आपके साथ साक्षी गुप्ता। सबसे पहले बात करेंगे राजधानी रायपुर से आई बड़ी खबर की, जहां पर गृहमंत्री विजय शर्मा की ओर से बड़ी घोषणा कर दी गई है। सभी जिलों में खोले जाएंगे महिला थाना, तो ये बड़ी घोषणा की गई है। छत्तीसगढ़ में गृहमंत्री विजय शर्मा ने जानकारी दी है और बड़ी घोषणाएं की गई हैं। अब छत्तीसगढ़ के सभी जिलों में महिला थाने खोले जाएंगे। बिलासपुर में फायर स्टेशन की स्थापना होगी। विष्णुदेव सरकार में 10 हफ्ते में 15 कैंप खोले गए हैं। तो देखिए, बड़ी सौगात दी गई है छत्तीसगढ़ को। ऐसे में बस्तर में तबादलों के लिए कानून भी बनाया जाएगा, ये भी कहा है डिप्टी सीएम ने। पुलिस विभाग में पति पत्नी एक साथ अब ट्रांसफर ले सकेंगे। जिस तरह से छत्तीसगढ़ में देखा जाए तो पति पत्नी अगर आ, पुलिस विभाग में है तो एक साथ ट्रांसफर नहीं मिलते थे, अब लेकिन लेकिन यहां पर बड़ी घोषणा कर दी गई है। तो जेल के उत्पादों की मार्केटिंग बेहतर की जाएगी, ये भी आज ऐलान किया गया है।
जो नेता जमीन से जुड़ा हुआ होता है उस उससे बातचीत जमीन पर बैठकर ही होती है। मेरे साथ गृह मंत्री हैं छत्तीसगढ़ के विजय शर्मा जी। विजय शर्मा जी, जेल में उस दौर को भी मैं याद करवाना चाहूंगा आपको, जेल में रहना पड़ा था उस समय। जेल में मैंने बहुत सारी चीजें मैंने देखी। जेल में वीसी की बात आपने की है, क्योंकि जो कैदी रहता है वो अपने परिवार से बात कर नहीं पाता। बहुत सारी उस समय ऐसी सब चीजें ध्यान में आई होंगी जो इम्प्लीमेंट करें, जो पुलिस रिफॉर्म्स आज अपने बजट के माध्यम से प्रस्तुत।
आ, मैं जेल में रहा हूँ फर्जी एफआईआर करके। पूर्ववर्ती सरकार में हम लोगों को जेल में डाला गया था, तो समय काटना बहुत मुश्किल होता है। कोई मिलने भी आ जाता है तो बड़ी खुशी होती है। इसलिए मुझे ये लगता है कि जो जेल में हैं उनका स्किल डेवलपमेंट अगर हो जाए, साथ ही साथ उनको काम बताया जाए, वो काम भी सीखे, उनकी कमाई भी होगी, तो वो सारे ये होगा कि जब वो बाहर निकले तो उसके हाथ में एक कौशल हो, उसके हाथ में कुछ राशि हो, और तब वो अपने नए जीवन की कल्पना प्रारंभ कर सकता है। इस भाव के साथ उस काम को किया जा रहा है।
बस्तर में जो पुलिसकर्मी जाते हैं सर, ऐसा लगता है कि वो जीवन उसका वहीं खत्म हो जाता है। कोई पूछने वाला नहीं कि अब बस्तर से लौट कर कब आओगे। ऐसा नहीं कि पॉलिसी नहीं बनी, पॉलिसी बनी हुई है, लेकिन कोई कहीं मंत्री की सिफारिश, कोई विधायक की सिफारिश, कोई कभी जीवन में पर्यंत उस बस्तर में ड्यूटी करने नहीं जाता। किसी का पूरा जीवन उस बस्तर में कट जाता है।
जो बस्तर में हैं उनके लिए ये है कि एक नियम बना करके और निर्धारित समय अंतराल में वो वापस आ पाए और आ करके वो अपने कुछ निर्धारित स्थान है वहां वो जा पाए, इसकी पूरी व्यवस्था की जाएगी और ये होकर रहेगा।
पति पत्नी एक साथ हैं तो उनके लिए भी आपने कहा है कि साथ में वो जा सकते हैं, बाकी जॉब्स में ये फैसिलिटी रहती है। अब पुलिस विभाग में ऐसा लगता था कि ये नहीं हो पाएगा, आपने आज उसकी भी
नहीं, मैंने उसमें यही कहा कि ये कोई कानून तो है नहीं, कोई अधिकार है नहीं, लेकिन जैसी आवश्यकता है तो ऐसा किया जा सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
हर जिले में महिला थाना, ये भी बहुत बड़ी घोषणा है, चूंकि महिलाएं अपनी पीड़ा किसको कहें, थाने में जाती हैं, जैसे रायपुर में महिला थाना है तो ठीक है, लेकिन बाकी जिलों में नहीं है। आपने कहा धीरे धीरे महिला थाना और साइबर थाना सभी जगह स्थापित किए।
स्थापित महिला थाना भी अभी जो स्थापित कर रहे हैं वो सामान्य थाना नहीं है, उसमें सारे कर्मचारी महिला होंगे और पांच महिला थानों के लिए तीन सौ के स्टाफ की पदों की स्वीकृति हुई है और उसका उसकी भर्ती की प्रक्रिया की जा रही है। साथ ही साथ साइबर थाने हैं, तो साइबर थाने भी प्रत्येक जिले में स्थापित किए जाएंगे। इस बार चार साइबर थाने अभी प्रस्तावित हैं।
ये थे हमारे साथ गृह मंत्री विजय शर्मा जी। बहुत साफ तौर पर कहा डेवलपमेंट लगातार जारी है और आने वाले समय में उस एरिया में और अलग तरह के डेवलपमेंट आप देखने को आपको मिलेंगे। कैमरा पर्सन योगेश के साथ विधानसभा से आदित्य नामदेव।
चलिए।